So hello and welcome back to the new interesting video guys. So इस वीडियो में हम बात करने वाले इस टाइप के रील्स के बारे में जो इंस्टाग्राम पे काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। सो, अगर आप भी इस टाइप की रील्स इजीली एडिट करना चाहते हैं सो इस वीडियो का एंड तक जरूर देखना। So without wasting any more time let's get started. So इस टाइप की वीडियोस एडिट करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको वीपीएन को कनेक्ट कर लेना है और वीपीएन कनेक्ट करने के बाद आपको चाहिए होगा कैपकट। सो कैपकट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। सो सिंपली से कैपकट ऐप को ओपन करके यहाँ पे आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको जो भी वीडियो एडिट करनी है वो यहाँ से आपको ऐड कर लेनी है। सो वीडियो ऐड करने के बाद सिंपली से यहाँ पे आपको वीडियो पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको डुप्लीकेट पर क्लिक करके इसका एक और डुप्लीकेट बना लेना है। डुप्लीकेट करने के बाद यहाँ पे आपको आगे वाले वीडियो पे आ जाना और उसके बाद यहाँ पर आपको ओवरले पर क्लिक करके इसे ओवरले कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ओवरले को सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको रिमूव बैकग्राउंड पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सो सिंपली से यहाँ पर आपको कस्टम रिमूवल पर क्लिक करना है। सो अगर आपके वीडियो में सिर्फ एक पर्सन ही हो तो आपको कस्टम रिमूवल की जगह ऑटो रिमूवल पर क्लिक करना है। सो इसके बाद यहाँ पे आपको क्विक ब्रश को सेलेक्ट कर लेना है। देन जिस भी पर्सन पे आपको इफेक्ट चाहिए होगा सो उस पर ऐसे छोटी सी लाइन ड्रॉ करनी और उसके बाद ये पर्सन पूरा का पूरा ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ब्रश पर क्लिक करना और ब्रश की साइज को थोड़ा सा कम कर लेना और उसके बाद जिस बॉडी पार्ट में सही से ब्रश नहीं हुआ है वहाँ पे आपको जूम करके सही से अपने हिसाब से ब्रश कर लेना है। सो उसके बाद यहाँ पे आपको ओके करके थोड़ा सा वेट कर लेना है और थोड़ा सा वेट करने के बाद ये यहाँ पे डन हो जाएगा। डन हो जाने के बाद सिंपली से यहाँ पर आपको फिर से ओवरले को सेलेक्ट कर लेना और यहाँ पर आपको एडजस्टमेंट में चले जाना है। सो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सो सिंपली से यहाँ पे आपको ग्राफ पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको बीच में क्लिक करके इस डॉट को ऊपर की तरफ लेफ्ट कॉर्नर में मूव कर देना है। उसके बाद जो पर्सन की बॉडी रहेगी वो पूरी ऐसे वाइट हो जाएगी और इसके बाद यहाँ पर जो कॉन्ट्रास्ट और ब्राइटनेस वगैरह है उनको भी आपको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। सो इसके बाद आपकी वीडियो ऑलमोस्ट रेडी हो जाएगी। सो कुछ इस तरह की आपको वीडियो देखने को मिलेगी। सो आप चाहे तो इसे ऐसे भी रख सकते हैं या फिर अगर आपको इसके कलर वगैरह को चेंज करना है सो सिंपली से आपको फिर से एडजस्ट में चले जाना है। देन यहाँ पे टेम्परेचर और वीडियो का ह्यू वगैरह को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। इसके बाद में आपको वीडियो इफेक्ट में चले जाना है। देन यहाँ पे आपको नाइट क्लब में चले जाना है और यहाँ पर आपको बहुत सारे इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। सो यहाँ पर जो कलरलेस फ्लैश वाला इफेक्ट है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। देन यहाँ पे आपको ऑब्जेक्ट पर क्लिक करना और यहाँ पे आपको ओवरले को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में एडजस्ट पर क्लिक करके कुछ इस तरह से अपने हिसाब से सारी चीज़ें एडजस्ट कर लेनी है। इसके बाद इस इफेक्ट की लेंथ को बढ़ाकर वीडियो के बराबर कर लेना है। सो उसके बाद आपकी वीडियो रेडी हो जाएगी। सो यहाँ से इसे एक्सपोर्ट कर लेना है। सो यही थी आज की वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी और ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए please do like share and subscribe.